अगर आप एक बीएलओ हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हाल ही में गरुड़ा ऐप को बंद कर दिया गया है और उसकी जगह BLO app को लॉन्च किया गया है। तो अभी बहुत कोई को परेशानी आ रही है कि BLO app में लॉगिन करने में प्रॉब्लम आ रहा है, यूज़र आईडी और पासवर्ड रॉन्ग बता रहा है। तो कोई भी आपको परेशानी हो रही है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि BLO app में फर्स्ट टाइम आपको लॉगिन कैसे करना है, पासवर्ड क्या होगा, पासवर्ड किस प्रकार से बनाना है और जो नया जो BLO app आया है इसमें क्या-क्या फैसिलिटीज़ है, किस प्रकार से काम करना है। तो बेसिक में आपको सारा कुछ इस वीडियो में आपको बता दूंगा, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं Abhishek Rawani यूट्यूब चैनल। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको सर्च बार पे सर्च करना है BLO app. इस प्रकार से सर्च करेंगे तो यहाँ पर BLO app इस प्रकार से आ जाएगा। उसके बाद आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है ताकि ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो। इंस्टॉल करने के बाद आपके यहाँ पर BLO app आ जाएगा, आपको इसको ओपन कर लेना है।
जैसे ही आप BLO app को फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखेगा। तो सबसे पहले आपको अपना BLO app का अपना खुद का पासवर्ड बनाना होगा, जिसके लिए सबसे पहले आप क्या कर लेंगे, यहाँ पर आपको लॉगिन के नीचे देख सकते हैं रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। तो आपको अपना बीएलओ का मोबाइल नंबर डालना है, जो BLO रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो डाल लेना है। उसके बाद पासवर्ड में आपको फर्स्ट टाइम पासवर्ड आपको ये डालना है कि एक डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है जो कि डिपार्टमेंट के द्वारा दिया गया है, जो कि है E C I at the rate एक दो तीन चार। देख सकते हैं आप स्क्रीन पर E C I at the rate एक दो तीन चार, जिसमें ई कैपिटल है, बाकी सब स्मॉल है। इस प्रकार से आपको अपना B L O registered mobile number डाल लेना है और आपको अपना पासवर्ड डाल लेना है, जो कि पासवर्ड मैं फिर से बता देता हूँ E C I at the rate एक दो तीन चार, जिसमें ई है वो कैपिटल लेटर में है, बाकी सब स्मॉल लेटर में है। उसके बाद आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट ओ टी पी पर क्लिक कर देना है। रिक्वेस्ट ओ टी पी पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर ओ टी पी सेंड हो जाएगा। और अगर कोई एरर आता है, मतलब कि आपका B L O registered mobile number वो गलत है या फिर आपने पासवर्ड इंटर किया हुआ है वो गलत है। अगर आपने password E C I at the rate एक दो तीन चार डाला है फिर भी पासवर्ड गलत बता रहा है, कुछ एरर आ रहा है, इसका मतलब आपके एरिया में पासवर्ड कुछ और है। हालांकि 90% केस में पासवर्ड यही होगा E C I at the rate एक दो तीन चार, लेकिन अगर फिर भी गलत बता रहा है तो आप अपने बी एल ओ सुपरवाइज़र से कांटेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है कि आपके एरिया का पासवर्ड कुछ और हो, लेकिन 90 परसेंट केस में पासवर्ड यही होगा। तो चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो आपको अपने BLO registered mobile number पर जो ओटीपी मिला है वो आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। उसके बाद आपको वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर लेना है। वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपका न्यू पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आएगा। तो आपको खुद से एक पासवर्ड बनाना है जो कि इन फ्यूचर आपको BLO app में लॉगिन करने के लिए काम आएगा। पासवर्ड आप अपने मन से कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन एक फॉर्मेट में होना चाहिए। जैसे कि मैं बता देता हूँ कि जैसे कि आप रख सकते हैं कि अभिषेक एट द रेट एक दो तीन चार, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। मैं ये बता रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आपको यही रख लेना है, आप अपने मन से इस प्रकार से पासवर्ड को बना सकते हैं। जैसे कि और दो पासवर्ड मैं एग्जांपल के तौर पर बता देता हूँ। जैसे कि आप रख सकते हैं कि India at the rate one nine four seven, ये नहीं आपको यही नहीं रख लेना है, आप अपने मन से इस तरह से कुछ भी बना सकते हैं। जैसे कि Jharkhand at the rate three two one five, इस प्रकार से आप अपना पासवर्ड सेट कर सकते हैं। जिस फॉर्मेट में मैंने पासवर्ड को बनाने के लिए बताया, अगर उस फॉर्मेट में आपने पासवर्ड बनाकर अगर इंटर कर लिया है, जैसे कि यहाँ पर ऊपर में न्यू पासवर्ड है, फिर कंफर्म पासवर्ड है, दोनों जगह आपको अपना पासवर्ड बना के इंटर कर लेना है। अगर आपने सही सही पासवर्ड इंटर किया है जिस फॉर्म फॉर्मेट में मैंने बताया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं सारा ग्रीन होके राइट टिक हो गया है। इसका मतलब आपने पासवर्ड सही से डाला हुआ है। और अगर सेकेंड वाला ऑप्शन आपका रेड कलर से लिख के आ रहा है, मतलब at least one capital letter वाला ऑप्शन रेड से आ रहा है, इसका मतलब आपने अपने पासवर्ड का पहला लेटर स्मॉल में कर दिया है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो भी पासवर्ड आप बना रहे हैं उसका पहला लेटर कैपिटल में होना चाहिए और बाकी सारा स्मॉल में। अगर आप ये चीज़ ध्यान रखते हैं तो आपको पासवर्ड बनाने में कोई परेशानी नहीं आएगी। इतना करने के बाद आपको नीचे में देख सकते हैं चेंज पासवर्ड पर आपको क्लिक कर देना है। चेंज पासवर्ड पर क्लिक करते ही आपका पासवर्ड अपडेट हो जाएगा और वापस से आपको लॉगिन पेज शो होने लगेगा। तो आपको फिर से अपना B L O registered mobile number fill कर लेना है और पासवर्ड में आपको पुराना वाला पासवर्ड नहीं डालना है, आपको नया वाला पासवर्ड डालना है जो कि अभी आपने सेट किया था। तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और नया पासवर्ड फिल करने के बाद आपको वापस से रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है और आपको ओटीपी फिल कर लेना है। जैसे ही आप ओटीपी फिल करके सबमिट करेंगे वैसे ही यहाँ पर सिलेक्ट पार्ट नंबर का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप अपने बूथ संख्या मतलब अपना पार्ट नंबर यहाँ पर सिलेक्ट करना है और आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा कि आप इस ऐप को किस लैंग्वेज में यूज करना चाहते हैं। तो पहला वाला ऑप्शन में इंग्लिश होगा और अगर आप कोई और लैंग्वेज यूज करना चाहते हैं तो नीचे मैनुअली पर क्लिक करके आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा। तो आप हिंदी या फिर आप अपने एरिया के अनुसार अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है।
सबमिट करते ही यहाँ पर आपके फ़ोन का फीचर्स शो करने लगेगा। यहाँ पर आपका लोकेशन ऑन होना चाहिए, नहीं तो लोकेशन के बगल में रेड मार्क आने लगेगा, तो आपका लोकेशन ऑन होना चाहिए। उसके बाद आपको नीचे सबमिट पर क्लिक कर लेना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो मैं कुछ सेकंड्स में इस ऐप का बेसिक डिटेल दे देना चाहता हूँ। बाकी मैं अलग-अलग से इसमें जितने भी फीचर्स है अलग-अलग से मैं वीडियो इस चैनल पर डाल दूँगा, तो आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ऊपर में टोटल इलेक्टर्स, यहाँ पर आपको अपना वोटर लिस्ट यहाँ पर आपको शो करेगा ऑनलाइन आपके एप्लीकेशन में। उसके बाद यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं फैसिलिटीज़ का ऑप्शन है। तो आप जैसे ही इस ऐप को फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे तो सबसे पहले आपको फैसिलिटीज़ के ऑप्शन पर जाकर यहाँ पर अपने पोलिंग स्टेशन में जाकर वहाँ का जीपीएस लोकेशन कैप्चर कर लेना है और अपलोड फ़ोटो पर जाकर आपको अपने पोलिंग स्टेशन का फ़ोटो अपडेट कर सकते हैं। और, और भी मैं ये इस सब की जानकारी मैं एक वीडियो बनाकर दिया हुआ हूँ। अगर डिटेल में आपको देखना है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप मेरी वो वाली वीडियो देख सकते हैं कि फैसिलिटीज़ वाले ऑप्शन को आप कंप्लीट कैसे करेंगे। उसके बाद सेकंड में देख सकते हैं यहाँ पर चेकलिस्ट का ऑप्शन आ रहा है। तो चेकलिस्ट वाले ऑप्शन में क्या होता है कि कोई भी अगर ऑनलाइन खुद से अप्लाई करेगा वोटर कार्ड के लिए, चाहे आप अपने BLO app से करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ चेकलिस्ट वाले ऑप्शन पर आएगा। यहाँ से आपको वेरीफाई करना होगा, जैसे कि पहले गरुड़ा ऐप में करते थे। यहाँ पर उसके बाद फॉर्म्स का ऑप्शन है। फॉर्म्स का ऑप्शन पर जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको फॉर्म इन ड्राफ्ट का ऑप्शन आएगा। आ, मतलब कि आप कोई भी एप्लीकेशन फिल करते हैं, फॉर्म सिक्स हो चाहे सेवन हो चाहे एट हो, उसमें आप अगर बीच में छोड़ देते हैं तो वो यहाँ पर सेव रहेगा। फिर आप जब वहाँ पर जाके फॉर्म पे क्लिक करिएगा तो वो वहीं से ओपन होके आ जाएगा जहाँ पर आपने छोड़ा था। बाकी सब उसी तरह है, बस एक नीचे नया ऑप्शन है कि track application status. Garuda app में ये वाला ऑप्शन नहीं था, आप ट्रैक नहीं कर सकते थे, उसके लिए अलग एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ता था, लेकिन BLO app में ट्रैक करने के लिए ऑप्शन दे दिया गया। उसके बाद आप देख सकते हैं एच टू एच सर्वे, मतलब हाउस टू हाउस सर्वे। तो ये वाली ऑप्शन की वीडियो मैं अलग से बना दूंगा, ये वाली नहीं, जितना भी ऑप्शन है सारा का वीडियो मैं अलग-अलग बना दूंगा, तो आप डिटेल में वीडियो जाके जाके मेरे चैनल पर देख सकते हैं।
तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप इस वीडियो को अपने बीएलओ साथियों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनकी प्रॉब्लम्स का भी समाधान हो सके। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को Subscribe जरूर करें ताकि आपको इस प्रकार की वीडियोज़ मिलती रहे। और इस वीडियो को भी लाइक करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.